हेलो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले pushpa ki rasoi में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है और आप सबसे निवेदन है कि यदि वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कीजिए और लाइक करना बिल्कुल मत भूलिए और मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब को कर लीजिए। तो फ्रेंड्स, आज हम अपनी रेसिपी में बनाएँगे afghani paneer, जिसका नाम सुनते ही मुँह में पानी आ जाता है। तो फ्रेंड्स, आजकल हमारे यहाँ तो पनीर बहुत ही प्रकार के बनते हैं। मैंने भी अपनी बहुत सारी पनीर की रेसिपी डाली हुई है, तो आप चाहें तो उसको देख सकते हैं। पर आज मैंने सोचा क्यों ना आपको डिफरेंट तरीके से पनीर बनाकर दिखाऊं। तो आज हम पनीर बनाएँगे जो कि afghani paneer बनने वाला है और इसके जो सीक्रेट हैं आज तक किसी ने भी शेयर नहीं किए होंगे, वो मैं आज आप लोगों के बीच में शेयर करूँगी। तो आप लोग ज़रूर इस वीडियो को पूरा फॉलो करें और इसको पूरा देखें। तो देखिए फ्रेंड्स, धुआँ निकलती हुई एकदम गरम-गरम और इतनी ज़बरदस्त टेस्टी आ, ये पनीर की सब्जी है जो कि आप रेस्टोरेंट वगैरह में और ढाबा वगैरह में जाके बहुत ही चाव से खाते हैं। तो आप एक बार इसको घर में बना करके देखिए, ये बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी आ रही है। और जैसा कि आप लोगों को पता ही है कि अब आने वाली है शिवरात्रि और इसके बाद आ रही है होली, तो आप स्पेशल दिन में स्पेशल सब्जी बना करके ज़रूर देखिए। और यदि वीडियो अच्छा लगे तो कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिए। और इस सब्जी के कुछ खास टिप्स हैं जो आप लोगों के साथ आज मैं शेयर करूँगी। तो चलिए फ्रेंड, चलते हैं इसको बनाने। तो इसके लिए जो जो सामग्री ली हुई है वो आज ये है। तो मैंने देखिए कुछ ली है सौ ग्राम के करीब प्याज, जो मैंने चार छोटी छोटी गठियाँ ली हैं, और साथ में मैंने हरा धनिया, और क्योंकि afghani paneer बन रहा है तो बगैर पनीर की तो बनेगा नहीं, तो मैंने पनीर लिया है। और मैंने ये सौ ग्राम करीब मटर के दाने लिए हुए हैं। और मैंने कुछ खड़े मसाले लिए हैं, जैसे तेज़पत्ता है और जो मसाले वाली लकड़ी होती है उसको भी लिया है, काली मिर्च, दो छोटी इलायची, और इसके बाद मैंने पिसे हुए मसाले लिए हुए हैं जो नमक है और लाल मिर्च पाउडर है, धनिया पाउडर है, paneer masala है, और साथ में मैंने थोड़ा सा गरम मसाला, भुंजा हुआ सौंफ का पाउडर और भुंजा हुआ जीरा लिया हुआ है। और साथ में ख-, कुछ खड़े मसाले हैं जिसमें काली मिर्च भी है, सौंफ है मिला हुआ, और जो भी जो खड़े मसाले होते हैं मैंने वो सारे थोड़ी-थोड़ी से मिला करके रख लिए हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको क्या करना है, पनीर में डाल देना है एक चम्मच भर के हल्दी। अब आप लोग सोच रहे हैं ये तो कच्ची हल्दी डाल रही, तो हाँ फ्रेंड्स, आपको कच्ची हल्दी ही डालनी है। और इसमें हमें डाल देना है सौंफ का पाउडर। जो कच्ची सौंफ होती है इसको मैंने दरदरा कूट लिया है और इसको मिला दिया है। इसमें थोड़ा सा हम मिलाएँगे लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा इसमें भुंजा हुआ जीरा पाउडर, और इसके साथ आपको थोड़ा सा मिला लेनी है कसूरी मेथी। अब हम इसको क्या करेंगे, पनीर की कोटिंग कर देंगे। तो आप चाहें तो चम्मच के हेल्प से थोड़ा हल्के हाथों से करें, ताकि क्योंकि पनीर बहुत सॉफ्ट होता है तो ये टूटे ना और ना ही बिखरे। तो आप चाहें तो इस तरह से इसको उछाल करके सारे मसालों की कोटिंग पनीर में कर लेना है। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आप लोग और भी पनीर बनाते हैं तो उस पनीर में क्या करते हैं हम लोग दही डाल देते तो फ़िलहाल मैं इसमें दही नहीं डालूँगी अभी, बस खाली मसालों को कोटिंग करना है। तो अब हम लेंगे कढ़ाई और कढ़ाई में हम डाल देंगे शुद्ध देसी घी एक चम्मच के करीब। तो हमें घी को इसमें हमें जो afgani paneer बनता है, आप कोशिश करें कि घी से बनाएँ। तो अभी जो हमें पनीर फ्राई करना है, वो हम घी से फ्राई करेंगे। तो मैंने इसमें दो चम्मच के करीब शुद्ध देसी घी डाल दिया है और यदि आपके पास शुद्ध देसी घी नहीं है तो आप ऑयल में भी बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। पर यदि घी से बनाएँगे तो इसका स्वाद और भी बहुत ही अच्छा आएगा। अब फ्रेंड्स, आपको लेना है प्याज। तो मैंने प्याज को आज काटा नहीं है, मैं सिर्फ़ इसी तरह से प्याज को खड़ी डालूँगी और इसमें हम डाल देंगे लहसुन की कलियाँ और इसमें हमने डाल दिए कुछ लाल मिर्च और कुछ मैंने हरी मिर्च। और साथ में मैंने डाल दिया अदरक। तो आप सोच रहे हो कि इसमें तो प्याज को काटा ही नहीं है, ना मिर्च को काटा है और ना ही मैंने लहसुन को काटा है। तो मैंने सारा इसमें खड़ा ही डाला है। अब आपको क्या करना है, गैस को करना है थोड़ा सा स्लो, क्योंकि यदि आप तेज़ रखेंगे तो आपकी जो मिर्च होंगी वो फट जाएँगी। तो आप इसको ध्यान रखें, गैस को ही थोड़ा स्लो रखें और धीमी धीमी आँच में इसको गोल्डन होने तक फ्राई करें, ताकि आपकी जो प्याज है वो थोड़ा हल्की सी सॉफ्ट हो जाए और आपके जो लहसुन होंगे, मिर्च होंगी, ये सब चीज़ें अच्छे से पक जाएँगी। तो अभी जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि मैंने बहुत ही स्लो आँच रखी हुई है, मैंने बिल्कुल भी तेज़ नहीं किया है। और मैंने जैसे कि देखा कि प्याज हमारी सॉरी हरी मिर्च मेरी थोड़ी फ्राई हो चुकी है, लहसुन भी फ्राई हो चुका है, तो इनको मैं अलग कर लूँगी और प्याज को थोड़ा सा और हम भूजूँगी। तो अभी थोड़े इसी तरह से हमें प्याज को और मिर्च को, लहसुन को, सभी सामग्रियों को अच्छे से भूंज लेना है। तो अब इस तरह से जब यदि भुन जाए तो इसको हम निकाल लेंगे और इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो फ्रेंड्स, इसी तरह छोटे छोटे से टिप्स होते हैं, यदि आप इनको फॉलो करेंगे तो आपकी रेसिपी बिल्कुल जिस तरह से मैं बनाती हूँ उसी तरह से बन के तैयार होती है। मुझे एक लोगों ने कमेंट किया था कि हम बनाते हैं तो हमारे सब्जी में वो वाला टेस्ट नहीं आता, तो वो इसीलिए नहीं आता है क्योंकि आप सारा वीडियो अच्छे से देखते नहीं हैं। यदि आप सही से देखेंगे, उसको फॉलो करेंगे तो आपकी रेसिपी बिल्कुल वैसे ही बन के तैयार होगी जैसे कि मैं बनाती हूँ। तो आप जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि प्याज हमारी ऊपर से पक चुकी है, तो अब हम इनको प्याज को निकाल देंगे और गैस तो हमारी वैसे भी स्लो है। तो अभी जो हमारा घी बचा हुआ है इसी घी में हम अपनी सब्जी को बना करके तैयार करेंगे। तो अब फ्रेंड्स, हम इस प्याज को निकाल लेंगे और सारी सामग्री जो हमारी है इसको ठंडी कर लेंगे। इसके बाद हम इसको पीस करके तैयार कर लेंगे। अब जो हमारा घी बचा हुआ था, अब हमें क्या करना है, गैस को तेज कर देना है और हम अपने पनीर को अच्छा सा गोल्डन कलर होने तक इसको फ्राई करेंगे। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं, आप चाहें तो चम्मच की हेल्प से इसको चला सकते हैं, लेकिन आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि इसको हल्के हाथ से ही चलाना, नहीं तो आपका जो पनीर है वो टूट जाएगा। क्योंकि ये पनीर जो मैंने बनाया है ये घर का पनीर है और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट रहता है, मार्केट का तो थोड़ा इतना कम सॉफ्ट रहता है, तो इसी वजह से आपको थोड़ा इस चीज़ का ध्यान रखें।
और गैस को आपको तेज़ ही रखना है ताकि ये ऊपर से अच्छे से क्रिस्पी हो जाए और अंदर से ये एकदम बिल्कुल सॉफ्ट रहे। यदि आप धीमी आंच में करेंगे तो आपका जो पनीर होगा वो क्या होगा कि वो अंदर से भी कड़ा हो जाएगा और बाहर से भी कड़ा हो जाएगा। तो इसीलिए आपको तेज़ गैस को ही रखना है और ताकि आपका जो पनीर है ऊपर से अच्छा क्रिस्पी रहे और अंदर से एकदम सॉफ्ट। तो इसको हल्के हाथों से इसी तरह से चलाते रहेंगे और आप चाहें तो इसको कढ़ाई को थोड़ा सा उछालते हुए फ्राई कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा पनीर एकदम हो चुका है क्रिस्पी और इसको हम अपने निकाल के अलग कर लेंगे। तो जैसे कि फ्रेंड्स आप देख पा रहे होंगे कि पनीर हमारा फ्राई हो चुका है, हमने इसको निकाल लिया। इसमें तो थोड़ा सा हमारा घी बचा हुआ है, तो आज हम इसी घी में अपनी सब्जी बनाएंगे। यदि आपको लग रहा है कि घी कम है तो इसमें आप थोड़ा सा ऑयल और डाल दें, तो आधे चम्मच के करीब ऑयल और डाल देंगे। और देखिए इसमें हमने दालचीनी और तेज़पत्ता और साथ में दो खड़ी इलायची डाल दी है और दो हमने बड़ी इलायची डाली हुई है। और इसमें हमने थोड़ा सा काली मिर्च और थोड़ा सा खड़ी लाल मिर्च, तो इन सबको हम धीमी आंच में अच्छे से फ्राई करेंगे। जब तक ये मसालों से अच्छे से खुशबू ना आने लगे तो अभी तब तक आपको बराबर भूनते रहना है। और हमने जो ग्रेवी बनाई हुई थी टमाटर और प्याज लहसुन की, तो वो हम इसमें अब डाल देंगे। तो फ्रेंड्स इस चीज़ का ध्यान रखें, जब भी आप ग्रेवी को बनाएं तो उसको आप बारीक पीसें, क्योंकि जो afghani paneer होता है इसकी जो ग्रेवी होती है बहुत ही सॉफ्ट होती है खाने में। तो आपको इसको बारीक पाउडर ही इसका पीस के तैयार कर लेना है। तो जैसे कि आपने देखा होगा मैंने एकदम बिल्कुल फाइन इसको पीसा हुआ है। और अब हम डालेंगे इसमें जो कुछ सूखे मसाले, तो स्वाद के अनुसार नमक, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर और थोड़ा सा हम डाल देंगे इसमें paneer masala और इन सबको डाल के हम अच्छे से भूंज लेंगे। साथ में हम हल्दी भी डाल देंगे। हल्दी हम थोड़ा सा डालेंगे क्योंकि हमने पनीर में वैसे पहले से ही डाल के रखी हुई थी। तो अब आपको जब मसाले अच्छे से भुन जाएं तो इसमें हम डाल देंगे ढेर सारी मलाई। तो मैंने मलाई को क्या किया था, फ्री फ्रीजर में रख दिया था, तो वो थोड़ा सा जम गई थी। तो आप इस चीज़ को परेशान ना हो, जैसे ही ये आग में आएगी वो हमारी मलाई पिघल जाएगी। तो हम मलाई के साथ में मसालों को थोड़ा सा और भूजेंगे। और इसमें आपको जो मेन सीक्रेट है वो है फ्रेंड्स दही। दही afghani paneer में आप ज़रूर डालें, क्योंकि दही के बिना अफगानी जो पनीर होता है वो बिल्कुल नहीं बन के तैयार होगा। तो हमने दही को रख दिया अभी साइड में। पहले हम इसको आ, मलाई के साथ में अच्छे से भूजेंगे और इसके बाद ही हम दही को डालेंगे। तो जैसे कि आपने देखा हो कि मलाई मैंने इसमें बहुत सारी डाली हुई है, क्योंकि जो ये afghani paneer होता है बहुत ही खाने में मखमली टाइप का होता है, बहुत ही मतलब इतना सॉफ्ट होता है कि मैं बता नहीं सकती हूँ। तो अब देखिए मलाई हमारी अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। तो अब हम डाल देंगे दही। तो मैंने इसमें जो सौ ग्राम के करीब दही डाला हुआ है। और आप जब भी पनीर की सब्ज़ी में दही डालें तो आपको खट्टा बिल्कुल नहीं लेना है, एकदम नॉर्मल दही लेना। तो मैंने जो दही डाला हुआ है वो घर का ही जमाया हुआ है, मैंने नाइट में रख दिया था जमने के लिए, तो सुबह मैंने इसको यूज कर लिया है। तो आप भी इसी तरह से घर में दही को जमा सकते हैं। और यदि मार्केट का है तो आपको बहुत पुराना दही नहीं लेना और नॉर्मली दही आपको डालना है, नहीं तो आपका दही जो होगा आप डालेंगे तो सब्ज़ी आपकी खट्टी हो जाएगी और वो फट भी सकता है। तो आप जैसे भी दही को डालें तो तुरंत आपको इसको चलाते रहना है, नहीं तो जो दही होगा वो फट जाएगा। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि मेरा दही एकदम इसमें मिक्स हो जा, मिक्स हो गया है और क्रीम और ये जो दही है पता ही नहीं चल रहा है कि मैंने इसमें दही डाला हुआ है। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखें और गैस को तेज़ ही रखें जब दही को डालें और इसको बराबर चलाते रहें। तो ये देखिए दही और ये हमारी जो मलाई है वो मिक्स हो चुकी है और इसमें मसाले में हमारे तेल छोड़ना स्टार्ट कर दिया है। तो इससे हमें पता चलता है कि मसाले हमारे अच्छे से भुन चुके हैं। अब आपको फ्रेंड्स क्या करना है, इसमें मैंने पहले ही बताया कि इसके बहुत सारे सीक्रेट हैं जो afgani paneer होता है। तो इसमें मेन है चीनी। इसमें आपको चीनी को ज़रूर डालना है, बिल्कुल भी इसको स्किप नहीं करना है, क्योंकि हम जो afgani paneer होता है वो हल्का सा इसमें मिठास रहती है। तो आपको पता नहीं चलेगा कि ये मीठा है, लेकिन जब आप खाएँगे इसको तो आपको हल्का सा मिठास लगेगा। तो इसमें आपको जो खाने वाली छोटी चम्मच होती है वो छोटी चम्मच आधी चम्मच आपको डालना, ज़्यादा नहीं डालना, सिर्फ आधी चम्मच ही डालना है। तो चीनी के साथ हम इसको डाल देंगे और हम थोड़ा सा और भूजेंगे। तो जैसे कि आप ग्रेवी को देख पा रहे हैं कि ये बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं है ना बहुत ही ज़्यादा पतली है। तो ये हमारी ग्रेवी बन के एकदम तैयार हो चुकी है। अब हम डाल देंगे इसमें जो हमने पनीर भूंज करके रखे हुए थे वो हम पनीर इसमें सारे छोड़ देंगे और पनीर के साथ में थोड़ा सा हम मसालों को और भूजेंगे ताकि जो मसाले का स्वाद है वो हमारे पनीर में अच्छे से आ, मिल जाए और हमारा पनीर बहुत ही स्वादिष्ट बन के तैयार हो। तो हम थोड़ा सा इसको चलाएंगे और फ्रेंड्स जब ये आपको लगे कि मसाला हमारा भुन चुका है तो आपको इसमें आधा कप के करीब करीब पानी डालना, ज़्यादा नहीं पानी डालना है, क्योंकि ये जो afgani paneer होता है वो थोड़ा सा आ, हल्का, ये ग्रेवी बहुत ज़्यादा पतली नहीं होनी चाहिए, थोड़ी थिक रहती तभी ये खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। फिर आपको जैसा भी पसंद हो उस हिसाब से आप डाल सकते हैं। तो आप जैसे कि देख पा रहे होंगे कि अभी हमें इसको पनीर को थोड़ा पकाना है, इसीलिए हम इसमें आधा कप के करीब पानी डाल देंगे और गैस को अब हम कर देंगे एकदम बिल्कुल स्लो, बिल्कुल स्लो कर देंगे। और अब हमें इसमें ढक्कन लगा करके इसको बंद कर देंगे जब तक पनीर हमारा अच्छे से सॉफ्ट नहीं होता है। तो मैं तो यही आप लोगों को सजेस्ट करूंगी कि आप कम से कम इसको दो मिनट तक बिल्कुल पकाएं और गैस को बिल्कुल स्लो कर दें और पकने के बाद भी हम इसको पाँच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे, तभी आपका रेस्टोरेंट स्टाइल ये पनीर बन के तैयार होगा। तो जैसे कि अब मैंने दो मिनट के बाद इसको ढक्कन खोल के चेक किया है तो पनीर हमारा फूल के दो गुना हो चुका है। जो हमने पनीर के साइज लिए थे उससे ये दो गुना बढ़ के तैयार हो गए। तो ये हमारा पनीर पक के एकदम हो चुका है तैयार। तो फ्रेंड्स अब जब आपका पनीर ये तैयार हो जाए तो अब आपको क्या करना, इसमें थोड़ा सा एक चुटकी काली मिर्च पाउडर, यदि आपके पास पाउडर नहीं है तो आप काली मिर्च को थोड़ा सा कूट लें और कूट करके इसमें एक चुटकी डाल दें। इससे आपकी जो सब्ज़ी की खुशबू होगी बहुत ही अच्छी आएगी। और थोड़ा सा इसमें सौंफ पाउडर, थोड़ा सा भुंजा हुआ जीरा पाउडर, इसको भी एक एक चुटकी आप डाल दें और ज़रा सा आप हींग डाल दें। तो बस ये afgani paneer आपका बन के एकदम तैयार है। और अभी थोड़ा सा इसमें और हम करेंगे खाने के पहले कि हमें क्या करना है। तो देखिए अब हम इसमें हरा धनिया भी सर्व कर देंगे। तो ये हमारा afgani paneer बन के एकदम हो चुका है तैयार। तो हमने हरा धनिया डाल दिए, सारे मसाले डाल दिए, इसको अब हम ढक देंगे और दो मिनट तक इसको हम बिल्कुल नहीं खोलेंगे। तो देखिए दो मिनट फ्रेंड हमारे हो चुके हैं और ये अफगानी बनके हमारा एकदम तैयार हो चुका है। तो देखिए इसका कलर भी कितना अच्छा आया है और ये बहुत जल्दी बन के भी तैयार हो, खाने में तो इतना टेस्टी लगता है कि मैं बता नहीं सकती हूँ। तो जैसे कि अभी आ रही है होली, शिवरात्रि भी आ रही है, यदि आपके यहाँ कुछ खास है तो आप इस रेसिपी को बना करके ज़रूर देखिए फ्रेंड्स। और यदि वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिए। और जब भी आप इस पनीर को खाने के लिए जाएं तो आपको क्या करना है, इसके ऊपर डाल देना है क्रीम, क्योंकि जो afgani paneer होता है वो क्रीम के साथ में ही खाने में मज़ा आता है। तो मैं ऊपर से थोड़ा सा इसमें क्रीम डाल दूंगी और इसको सर्व कर दूंगी। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारा afgani paneer बनके एकदम तैयार हो चुका है और इसमें हमने डाल दिए ढेर सारी क्रीम। तो आप भी इस तरह से afgani paneer को बना करके एंजॉय कीजिए और अपने परिवार वालों को खिलाइए। यदि आपने इस बार ये afgani paneer बना के खिला दिया तो आप विश्वास नहीं करेंगे आपकी कितनी तारीफ होने वाली है, खास करके उन लड़कियों की जिनकी अभी शादी हुई है, तो वो इस पनीर को बना करके ज़रूर देखें। मेरे यहाँ तो जब इस पनीर बनता है ना तो अब मैं बता नहीं सकती हूँ कितनी तारीफ़ होती है और इतना टेस्टी लगता है ये खाने में। तो एक बार इसको आप बनाइए ज़रूर और खाइए, एंजॉय कीजिए। तो आज के लिए बस इतना ही। कल आपकी pushpa फिर हाजिर होगी नई रेसिपी के साथ में। तब तक के लिए okay, bye bye, see you.